देखिए, सबसे पहले तो मैं दिल्ली की जनता को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि उनका इतना लंबा संघर्ष बीजेपी को नगर निगम से उखाड़ फेंकने का और एक ईमानदार, पढ़ी लिखी, अच्छे, भले लोगों की आम आदमी पार्टी को एमसीडी में लाने का जो एक लंबा संघर्ष था, एक लड़ाई थी, वो आज सफल हुई है। और दिल्ली वालों को बहुत बहुत बधाई कि आज उन्होंने आम आदमी पार्टी का मेयर जिता दिया। बीजेपी ने पिछले आप इनके कुछ महीनों का एक्शंस अगर उठाकर देखें, इनकी करतूतें देखें, तो ये साफ पता लगता है कि भारतीय जनता पार्टी गुंडों की, अराजक लोगों की पार्टी रही है। इन्होंने सबसे पहले तो नगर निगम को कंगाल कर दिया। जो पार्षद साइकिल पे पार्षद बने, आज वो बड़ी बड़ी कोठियां, बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियों में घूमते हैं। भ्रष्टाचार करके इन्होंने नगर निगम को कंगाल कर दिया। उसके बाद इन लोगों ने इलेक्शंस डिले किए एमसीडी के, यूनिफिकेशन की आड़ में, और न जाना क्या क्या उन्होंने कानूनी दाव पेच खेलकर नगर निगम के चुनावों को डिले किया। डिले करने के बाद फेवरेबल डीलिमिटेशन कराया, सारी रेखाएं कॉन्स्टिट्यूएंसीज की ऐसे बनाई कि भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो। यह भी कम था, उसके बाद इन लोगों ने गुजरात के साथ साथ नगर निगम का चुनाव करवाया कि आम आदमी पार्टी के तमाम संसाधन बंट जाए। और उसके बाद जब आम आदमी पार्टी को दिल्ली की जनता ने बहुमत दी, मेयर बनाने का और नगर निगम में सरकार बनाने का मौका दिया, तो उसके बाद मेयर का चुनाव ही नहीं होने दिया। आम आदमी पार्टी ने इस लड़ाई को सड़क से लेकर न्यायपालिका तक जाकर लड़ा, रोड से लेकर सड़क से लेकर संसद तक, सुप्रीम कोर्ट तक लड़ा और अल्टीमेटली विजय सत्य की हुई, विजय पढ़े लिखे ईमानदार आम आदमी पार्टी की हुई। तो इसीलिए आज मैं दिल्ली वालों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। और अंत में ये बात फिर से एक बार उजागर हो गई कि गुंडागर्दी करने वाली अराजक लोगों की भारतीय जनता पार्टी हार गई और पढ़े लिखे ईमानदार भले लोगों की आम आदमी पार्टी जीत गई। और इससे एक और मैसेज जाता है जो बहुत बड़ा मैसेज है, जो एक छोटी से राज्य के एक छोटे से मेयर चुनाव से कहीं बड़ा मैसेज है। वो ये है कि आज भारत देश में सिर्फ एक ही नेता, एक ही शख्स हैं जो सीधी टक्कर प्रधानमंत्री मोदी से और भारतीय जनता पार्टी से ले सकते हैं। उस शख्स का नाम है अरविंद केजरीवाल, उस पार्टी का नाम है आम आदमी पार्टी। आज इस देश में यदि कोई सीधी लड़ाई बीजेपी से ले सकता है तो वो आम आदमी पार्टी है। इसीलिए बीजेपी वाले कांग्रेस से नहीं डरते, बीजेपी वाले हिंदुस्तान की किसी और पॉलिटिकल पार्टी से नहीं डरते, बीजेपी वाले सिर्फ आम आदमी पार्टी से और अरविंद केजरीवाल से डरते हैं।